आपको दिखाने जा रहे हैं कि अगर आप किसी भी स्त्री को या पुरुष को अगर 12 घंटे में अपने वश में करना चाहते हैं तो बस इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। ये बहुत ही शक्तिशाली टोटका आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं। इसमें आपको एक नींबू की आवश्यकता होगी और आपको चाहिए होगा सिंदूर। कई लोग पूछते हैं कि कौन सा वाला सिंदूर चाहिए होगा, तो आपको बता दें ये जो ऑरेंज कलर का सिंदूर होता है ये सिंदूर आपको चाहिए होगा इसके लिए। और आपको चाहिए होगा एक कटोरी में थोड़ा सा पानी, बहुत ज़्यादा पानी मत लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा 2 चम्मच पानी आपको एक कटोरी में चाहिए होगा। इसे आप एक जगह पे रख लीजिए और जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर आपको इसके लिए एक पेपर, छोटा टुकड़ा पेपर का चाहिए होगा। इन चीज़ों का इस्तेमाल करके अब हम आपको बताएंगे कि कैसे आप किसी लड़की को अपने वश में कर सकते हैं। ये टोटका आपको शुक्रवार के दिन करना है, आप किसी भी समय कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि आप नहा धोकर फ्रेश होकर साफ कपड़े पहने और उसके बाद एक जगह आसन लगाकर बैठना है आपको। इसके बाद आपको नींबू पर उस लड़की का नाम लिखना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। तो सबसे पहले उस लड़की का नाम लिख दीजिए। मान लीजिए अगर उस लड़की का नाम है हेमा, तो आप उसमें लिख दीजिए हेमा और इस पे आपको बनाना है एक प्लस का निशान इस तरह से। अब अगर आपका नाम हरीश है तो आप यहाँ पर लिख दीजिए हरीश। हेमा और हरीश लिखकर आपको बीच में ये प्लस का चिन्ह बनाना है। इस तरह से आपका ये नींबू, इस तरह से हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। और एक तरफ आपको बनाना है ये स्वास्तिक का निशान। याद रखें आपने पीले रंग का नींबू लिया होगा और आपको काले रंग के पेन से या फिर मार्कर से आप ये स्वास्तिक का निशान इस पे बना दीजिए। इस तरह से आपका नींबू दिखने लग जाएगा। जहाँ पर एक जगह हमने लिखा है लड़की का नाम, फिर बनाया है एक प्लस का चिन्ह और उसके बाद लिखा है लड़के का नाम और एक तरफ स्वास्तिक का निशान बनाया है और एक इस तरफ स्वास्तिक का निशान बनाया है, मतलब दोनों तरफ स्वास्तिक है। और ये हमारा नींबू टोटके के लिए या उपाय करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अब आप इसको एक जगह पे रख दीजिए। अब हम क्या करेंगे, जो हमने कटोरी में पानी लिया था इसमें हम थोड़ा सा ये सिंदूर मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा सिंदूर मिलाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसमें सिर्फ 2 चुटकी सिंदूर मिला लीजिए और इसे अच्छे से मिला लीजिए जब तक कि ये पूरी तरह से मिल ना जाए। आपको इसको अच्छे से पानी में मिलाना है।
कई बार लोग पूछते हैं कि ये क्या चीज़ है, तो आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ये सिंदूर है। ये सिंदूर इस्तेमाल करती हैं औरतें अपनी मांग भरने के लिए। ये वही सिंदूर है, पूजा में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आप इस सिंदूर का इस्तेमाल करके किसी भी लड़की को, चाहे वो शादीशुदा हो चाहे कुंवारी हो, आप अपना काम करवा सकते हैं, वश में कर सकते हैं। तो अब आपको ये सिंदूर इस तरह से मिल चुका है पूरी तरह से। आप एक लकड़ी की सहायता से, मैंने इस तरह से एक लकड़ी बनाई है जिसमें मैंने रुई लगा रखा है, जिससे कि मैं इसका इस्तेमाल करूँगी अभी आगे। अब ये जो मैंने एक कागज़ रखा था, इस कागज़ में आपको पहले एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है। इस तरह से बना लीजिए एक स्वास्तिक का चिन्ह सिंदूर वाले पानी की सहायता से। दो स्वास्तिक के चिन्ह आपको इसी पेपर पे बना लेने हैं। ये अब बीच में आपको एक खांचा तैयार करना है। इस तरह से सिंदूर की मदद से आप ये खांचा बना लीजिए। इसका बीच में एक ऐसे लकीर खींच दीजिए। अब इसमें आपको लिखना है अपना नाम और उस लड़की का नाम। तो ऊपर लिख दीजिए आप अपना नाम, इस तरह से हरीश लिख लेंगे, और नीचे आपको सिंदूर की मदद से ही लड़की का नाम लिखना होगा। ये देखिए मैंने इसमें लिख दिया है हरीश और हेमा। अब इस कागज़ पर आप इस नींबू को एकदम बीच में रखिए। नींबू को रखने के बाद आप इसे इस तरह से पूरा ढक दीजिए। इसी कागज़ का इस्तेमाल करके आप इसे ऐसे ढक दीजिए और इसको पूरा बंद कर दीजिए। जब ये बंद हो जाएगा उसके बाद आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है। दोस्तों ये नींबू आपने पूरी तरह से पैक कर दिया है कागज़ के अंदर, जिस कागज़ पे हमने उस उपाय को किया था। अब आप इस मंत्र को 221 बार पढ़िए। ये मंत्र है ओम अमुकम वश्य करु करु स्वाहा। इस मंत्र को अच्छे से कहीं पेपर पे लिख लीजिए और उसके बाद आप इसका इस्तेमाल कीजिए। जब आप इसे 221 बार पढ़ेंगे उसके बाद आपको इस नींबू को अपने घर में किसी ऐसी जगह पर रख देना है जिसको कोई देखने ना पाए, किसी को पता ना चले कि वहाँ पे ये नींबू रखा हुआ है। अगले दिन, यानी कि जिस दिन आपने ये उपाय किया है उसके ठीक अगले दिन आपको जाना है। सुबह उठकर नहा धोकर स्वच्छ कपड़े पहनकर किसी भी बहती हुई नदी के पास या फिर नाले के पास जहाँ पर कि पानी बहता हो, आपको इसे वहाँ पर प्रवाहित कर देना है इसी तरह से। याद रहे कि जब आप इसे प्रवाहित कर रहे होंगे उस समय पर भी आपको उस लड़की का चेहरा अपने दिमाग में, अपनी आंखों में रखना है जिस लड़की को आप वश में करना चाहते हैं। उसके बारे में सोचें और उसके बाद इसे जल में प्रवाहित कर दें। इस उपाय को करने से सिर्फ एक दिन के अंदर अंदर वो लड़की आपके वश में होगी। जो आप करवाना चाह रहे होंगे वो ज़रूर करेगी। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ और जानकारी। तब तक आप इसका इस्तेमाल करके देखिए। ये लाखों करोड़ों लोगों ने आजमाया है और इस उपाय से सभी को लाभ मिला है, तो आपको भी लाभ मिलेगा। बस आप इसे एक बार कीजिए और हमें भी बताइए अपने एक्सपीरियंस के बारे में।